अफगानिस्तान और नुजिरेन का मुकाबला लोगों नहीं सोचा था कि इस तरीके से अफगानिस्तान मुकाबले में जीतेगा और नुजिरेन के लिए आगे का रास्ता मुश्किल कर देगा एक तरीके से एक एतिहासिक जीत रही अफगानिस्तान की और सुपरेट में लगबग लगबग जगा पक्की हो गई क्यार आप पूरे मैच का समीकरण और कैसे अफगानिस्तान ने सुपरेट के लिए कौलिफाई कर लिया है पूरी जानकारी आपको इसे वीडियो में बताएंगे लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आप इस वीडियो को देखना शुरू कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक जहूर करें अब अगर बात करें मुकाबले की तो अबगानिस्तान ने पहले बल्ले बाजी करते हुए 20 ओवर में 169 रन बनाएं और एक तरीके से अगर आप देखें तो पहले विगट की फिर से शटकी साजेदारी ये साजेदारी पिछले मुकाबले में भी हुई थी लेकिन बाद के बल्ले बाजों का खराब प्रदर्शन रहा जिससे ये स्कूर बहुत आगे तक नहीं पहुच पाया अगर हम बात करें स्कूर काड की तो गुरबाद ने शांदार 56 गिदों पर 80 रन बनाएं इब्राहिम जादरा ने तालिस गिदों पर 44 और फिर अजमत उल्ला ने 13 गिदो पर ओल आउट हो गई आप यखीन नहीं करेंगे लेकिन पचात्ता रनों पर न्यूजी लंड के टीम 15 अबर दो गिदों पर सिमट गई उनकी तरफ से ग्लेन फिलिपस ने 18 गिदों पर 18 और मैट हैंडरी ने 17 गिदों पर 12 रनों की पारी खेली बाकि कोई बल्लेबाज इस अब यहां से क्या मामला है कि अब तक अपने दो मुकाबले जीत चुका है और वहीं जो गुरूप सी का पॉइंस टेबल है वह कहीं ना कहीं अफगानिस्तान के पक्ष में जाता है अगर आप इस समिकलर को देखें तो दो मुकाबलों में अफगानिस्तान की दो जीत के युगांडा दो में एक जीत पापुआ न्यूगनी दो में कोई जीत नहीं वहीं न्यूजिलेंड एक में एक हार और उनका जो रन रेट है वो माइनस फोर में पहुंच गया है इसलिए न्यूजिलेंड के लिए आगे बड़ी मुश्किल हो गई है और वहीं अग्वानिस् जीत को आप कैसे देखते हैं कॉमेंट करके अपनी राय जरूर दें